प्राद्धानी में चोरो ने पड़ी घटना को अंजाम दिया है आपको ताजा मामला बताते हैं सास्ी नगर थाना च्शेत्र का है जहां पर बताते हैं कि बेली रोड में केसब पैलेस में तीन दुकानों का ताला काटा गया है आपको बता दें कि मोके पर सासीनगर थाने की पुलिस और एफिसल टीम मुझूद है और इसकी जाच में अभी जूट चुकी है आपको दा दें कि जो पहले तो केसब पहलेस का जो सटर था में सटर था उसका ताला काटा जाता है इसके पश्चात एक साड़ी दुकान एक कोस्मेटिक की दुकान एक टाइटन आई प्लस चसमे की दुकान का सटर का ताला काटा जाता है हाला कि प्रोशासन के द्वारा जो सटर का ताला काटा गया है दुकानों को खोलने से उनके माली को अहीं मना किया गया है एफेसल की टीम मौके पर मौझूद है और जिसके बाद अभी जाज के बाद पता चलेगा कि अंदर कितने की चोरी हुई है और यहां पर सचीवाले DSP क्या कुछ कर रहे हैं जरा एक नजर देखें एक चस्मे की है और एक चूड़ी लख की है जटना अश्कल पे पुलिस पहुच चुकी है एफेसल टीम को बुलाया गया है और बैज्ञानिक पर सुन्पान के लिए बाटी विंग्स को भी बुलाया जा रहा है जाइड सी बात है कि सचीवाले DSP ने बताया है कि अभी एफेसल की टीम और पुलिस मोके पर मुझूद है इसकी जाज कर रही है और यहां पर CCTV केमरे जो भी लगे हुए इसको पुलिस खंगालने में जूट चुकी है और यहां पर पीडित दुकानदार क्या कुछ कर रहे ह एक नजर उनको भी देखिए। करें सिनाने के वार उनका इजाजत होगा पर दुकान पहलेंगे कितना प्रयस घ्याया क्या गया नहीं का टीन दुकान कर टोटल तीन दूकान एक तो राजस्थान सारी दूसरा राजस्थान लटी माट है तीसरा टाइटन आई प्लस है यह केशो प्लेस बेली रोड हजपूरा की घट्टा मेरा सुरेश कुमारबा जुरी आ पिडित दुकांदार का कहना है कि जब रात में इस ताला बंद करने के पश्चात आसुवह में हम आते हैं तो देखते हैं कि मेरे दुकान का ताला को काटा गया है जिसकी सूचना हमने पुलिस को दी पुलिस मोके पर आ गई है और चानवीन में अभी जूट चुकी है तो मैंसे ही छोटी बड़ी घटाओं से अपडेट रहने के लिए आप देखते रहें NBC24